javascript के इस क्वेश्चन में हमें बताना है कि कैसे हम इस फॉर ईच लूप को ब्रेक कर सकते हैं। अब javascript में जो फॉर ईच लूप होता है उसे ना तो हम ब्रेक स्टेटमेंट से ब्रेक कर सकते हैं। अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आप देखोगे कंसोल में मुझे एरर देखने को मिल रही है, और अगर मैं यहाँ पर रिटर्न स्टेटमेंट भी लिखता हूँ और इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो आप देखोगे कि मेरा लूप अभी भी चल रहा है। तो javascript में फॉर ईच लूप को ब्रेक करना इतना ईजी नहीं है। आज हम तीन ऐसे तरीके देखेंगे जिनका यूज करके हम फॉर ईच लूप को ब्रेक कर सकते हैं। जो सबसे पहला तरीका है फॉर ईच लूप को ब्रेक करने का वो है बाय थ्रोइंग एन एक्सेप्शन। हमें सिंपली जिस भी कंडीशन में फॉर ईच लूप को ब्रेक करना है सिंपली हमें वहां पे एक्सेप्शन थ्रो कर देनी है। यहाँ पे मैं एक कॉमन न्यू एरर की एक्सेप्शन थ्रो कर देता हूँ और मैसेज में सिंपली मैसेज लिख देता हूँ। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आप देखोगे मेरा फॉर ईच लूप ब्रेक हो गया है। जो दूसरा तरीका है फॉर ईच लूप ब्रेक करने का, उसमें हम एरे की लेंथ को जीरो सेट कर देते हैं जिस भी एरे पे आप फॉर ईच लूप रन कर रहे हो। यहाँ पे मैं इस ए आर आर पे फॉर ईच लूप रन कर रहा हूँ, तो जिस भी कंडीशन में आपको इस लूप को ब्रेक करना है आप उस कंडीशन के अंदर सिंपली इस एरे की लेंथ को जीरो सेट कर दो। ऐसा करके जब मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आप देखोगे कि मेरा लूप ब्रेक हो गया है। जो तीसरा तरीका है फॉर ईच लूप को ब्रेक करने का, उसमें हम स्प्लाइस मेथड का यूज करते हैं एरे को एम्प्टी करने के लिए। सो जिस भी कंडीशन के अंदर आपको लूप को ब्रेक करना है आप उस कंडीशन के अंदर सिंपली उस एरे पे स्प्लाइस मेथड कॉल करो और जो आपकी इनिशियल इंडेक्स होगी वो करंट इंडेक्स प्लस वन होगी। सो अब आपको इस फॉर ईच लूप में इंडेक्स को भी ग्रैब करना पड़ेगा। तो चलिए इंडेक्स को हम ग्रैब कर लेते हैं और इस इंडेक्स को हम स्प्लाइस मेथड में पास कर देते हैं प्लस वन करके। और जो लास्ट एलिमेंट होगा जहां तक मुझे एलिमेंट्स को रिमूव करना है वो एरे की लेंथ होगी। यहाँ पे मैं simply A R R dot length कर देता हूँ। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूंगा तो आप देखोगे मेरा लूप ब्रेक हो गया है। तो आज हमने तीन ऐसे तरीके सीखे जिससे हम फॉर ईच लूप को ब्रेक कर सकते हैं।